यहाँ पर लिखा है थर्ड रूट, तो इसको लिखेंगे हम इस तरह से थ्री एक्स प्लस फोर और पावर कर देंगे इसकी वन बाई थ्री, लेकिन पावर डिनोमिनेटर में है तो न्यूमिनेटर में जाके माइनस होगा। और देखिए इसकी डिफ्रेंसिएशन मिलती है थ्री, तो हमें यहाँ पर थ्री ऐसे और ऐसे लिखना पड़ेगा। फिर हम फॉर्मूला यूज करेंगे एफ एक्स, इसकी integration, अगर पावर एन हो तो इसकी integration आती है एफ एक्स, जो भी पावर लिखी है वो पावर एक इंक्रीज कर देंगे और नई पावर से ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर भी वैसे ही है, थ्री एक्स प्लस फोर की जो डिफ्रेंसिएशन है वो थ्री है, मतलब ये थ्री यहाँ पर एडजस्ट हो गया इसके साथ, तो हमें आंसर मिलेगा ये थ्री बाहर आएगा वन बाई थ्री, फिर ये फॉर्मूला यूज होगा three x plus four power minus one by three plus one over minus three plus one plus c. Simplify करके हमें मिलेगा one by three three x plus four, power मिलेगी टू बाई थ्री और यहाँ भी टू बाई थ्री, तो थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा प्लस सी।